जो यह for loop है ठीक है for keyword है ठीक है for a keyword है इसके brackets के अंदर में हम लोग यहाँ पे i equal to one जो लिखते हैं उसको बोलते हैं expression one ठीक है expression one जो होता है वो initialization होता है है इन इसलाइस हम लोग करते हैं लूप वेरीबल का सेकेंड हम लोग expression लिखते हैं conditional statement condition लोग यहां पर देते हैं जहां पर यह हम लोग बताते हैं कि वो लूप कहां जाके रुकेगा ठीक है और आई plus plus मतलब होता है कि जो यहां पर increment या पर डिक्रिमेंट देते हैं इसको हम लोग बताते हैं कि वह लूप जो है कितना स्टेप चल रहा है वर्हल कॉंसेप ब़स हम लोग इतना समझना है दैन उसके बाद यहां पर पर यही लूप की आधार पर यह स्टेटमेंट से वीट हैं भले यह वहांपर एक स्टेटमेंट लिखा वह दस स्टेटमेंट लिखा ऑचास स्टेटमेन लिख तो पस्के इसका स्कोप सिर्फ और्स इस ब्रैकेट के अंदर तक ही होगा ठीक है यह इसकी boundary बॉले यहां पर शुरी ही हुई और यहां पर खतम होई ठीक है इसको हम लोग बोलता है लूप बोडी ठीक है बॉडी ओप दालूप ठीक है बस इतनी सी चीज़ है इस फॉर लूप है to make a loop infinite we need not to give any expression in the syntax instead of that we need to provide two semicolons to validate the syntax of the for loop ठीक है अगर हमें loop को infinite times चलाना है loop को infinite times चलाना है means unginner times उसको चत्रन करना है टीननOh原 चलाना है ठीक है अब ऑं लोग क्या करेंगे ऐसे अधिक और इसने हम लोग स्थिक, और इस लूप बाडी के अंदर में हम लोग यहां पर कोई भी एक लाइन यहां पर लिख दिया है और यह इन्फनाइट टाइम्स रन होगा हम लोगा कंप्यूटर हैंग हो जाएगा और यह रन होते ही रहेगा कभी नहीं रुके गाई जब तक हम लोग इसको फोर्स फुली ना रोकें तब तक यह रुकेगा नहीं तो इसी को बोलते हैं इन्फनाइट फॉर्लूप इन सी लेंगविज